तो वेगापंक का नया इंविंसन आ चुका है सेरफिम्स पर ये कितने स्टॉंग है और क्या इनको हाग की आता है और इनका ओरिजिन क्या है So hey what's up guys it's a boy असलील बच्चा 0669 back with another video और आज जमने बात करने माले हैं सेरफिम्स के बारे में So let's begin तो चलो सुरुवात से सुरू करते हैं 24 साल पहले एक illegal scientific research team जो के उस टाम काफी famous था जिसमें Queen, Caesar Clown, Winsmoke Judge और Vegapunk था Caesar Smile Devil Fruit Gigantification जिसमें वो बच्चों के उपर experiment करता था और gas weapons पर वो काम करता था दूसरे तरफ Queen, Weapons और Cyborg में उसका पूरा experiment रहता था और Judge, Genetic Modification और Clowning पर वो focus करता था और इसी बीच Vegapunk का इन सब पर direct access था और जैसा कि हम लोग जानते हैं Vegapunk One Piece World का सबसे बहतरीन scientist है और उसके teammates के knowledge और उसके खुद के creativity के बल पर वो उनके creation को और भी बहतर बना सकता है So unlike Pacifistars, Seraphim's pure robots नहीं है Chapter 1059 में जब बोवा का clone अपने हाथों से laser beam fire करती है, उस वक्त उसके हाथ को ठीक से नहीं दिखाया गया था Same case Biong के साथ भी हुआ था, उनके angle को इस तरीके से draw किया गया है, ताकि इस तरीके से वे दिखे कि उनका हाथ ठीक से ना सो हो But Pacifista के case में जब वो लोग अपने हाथों से laser beam fire करते हैं, तब उनके हाथ में वो mechanical चीज दिखता है लेकिन इसका मतलब क्या है, well, Seraphim's actually wind smoke के experiment की तरह है, पर उनसे बहतर Judge ने अपने बच्चों पर human DNA का use किया था, जबकि ऐसा लगता है कि Vegapunk में human की जगा lunarians के DNA का use करा है Kaido के past में हमें ये दिखाया गया था कि Vegapunk ने king के body पर research करा था, so most probably उसके पास lunarian DNA है And as we know, Lunarian one of the strongest jeev या फिर race है one piece में And in addition, पिछले warlords के genetic potential के साथ ये clones और भी ज़्यादा strong हो जाते हैं और इसलिए ये बिलकुल possible है कि हाँ, ये Seraphim's actual living beings हैं तो इन पे robots वाला limitation नहीं आता है इसका मतलब इनको haki सिखाया जा सकता है या फिर इनको already आता हो क्योंकि haki एक natural चीज है और haki को कोई भी कड़ी training करकर achieve कर सकता है सिवाए robots के हाला कि kings haki या फिर conquer haki इन पे नहीं हो सकता क्योंकि वो god gifted होता है Anyways, Seraphim's के introduction के साथ यहाँ पर दो और possibility आता है काइडो के उपर भी research हुआ था वेगा पंक ने जब काइडो का dna लिया था उसके devil fruit को copy करने के लिए तो क्या ऐसा हो सकता है कि वो उसके dna के help से उसका भी एक clone बनाया हो यानि कि lunarians और oni के dna का mixer ये चीज कितना strong होगा और क्या winsmoke judge ने भी अपने बच्चों के उपर lunarian dna को डाला था और ये चीज़ सिर्फ Sanji उपर काम किया और जिस तरीके से world government buggy को इतना बड़ा threat मानती है उस हिसाब से देखा जाए तो buggy को actually ये लोग काफी ज़्यादा strong बनाये होंगे हाला कि ऐसा लगता है कि इन सब का leader Hancock का clone है क्योंकि उसके आंखों का जो pupil है उसमें star बना हुआ है जो कि mihawk के साथ नहीं था जो भी हो Fujitor actually इन सब के बारे में काफी serious था कि world government के पास अब actually warlords का बहुती तड़ा replacement है comments में बतलाओ कि तुम क्या सोच तो इन सब के बारे में तो यार अगर वीडियो पसंद आई हो तो like करना और अगर नहीं पसंद आई हो तो दो बार dislike मार देना चैनल को सब्सक्राइब करना है ऐसी one piece related content के लिए और share करो यार मुझे ने मालूमने अब भी करो मिलते हैं किसी और वीडियो में कर दो और वार वीडियो में